हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हमारे नाश्ते के लिए अलग और बेटे के टिफ़िन के लिए अलग मैं चीज़ बना रही हूँ। और आपको तो पता है कि साथ साथ में घर के काम भी चलते ही रहते हैं। मेरे बेटे को टिफ़िन में चाहिए थे कटलेट्स। अगर आप जानते हैं पहले से होम एंड मच मोर पर जो मैं व्लॉग्स पोस्ट किया करती थी कुकिंग वाले, बेटे को कटलेट्स बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बहुत दिनों के बाद आज मैं उसे वापस से कटलेट बनाकर दे रही हूँ। एक टाइम ऐसा था कि हफ्ते में एक दिन तो पक्का मैं उसे कटलेट दिया करती थी, लेकिन आजकल ये फ्रीक्वेंसी कम हो गई है। यहाँ आलू मैंने मैश कर लिए हैं और बाइंडिंग के लिए मेरे पास है ज्वार का आटा। तो ज्वार के आटे को मैं डाल रही हूँ माइक्रोवेव में थोड़ी देर के लिए। इसे तवे पर भी सेका जा सकता है जब तक हल्की सी खुशबू ना आ जाए, या फिर एक से दो मिनट माइक्रोवेव में। तो ये है भुना हुआ ज्वार का आटा। थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ आलू में, दो से तीन टीस्पून, साथ में जाएगी एक चुटकी हल्दी। बेटे के हिसाब से मैं इसे बना रही हूँ तो सारी चीज़ें एकदम कम कम मैं डाल रही हूँ ताकि ज़्यादा स्पाइसी ये कटलेट ना बने। इस कटलेट में बहुत बार मैं वेजिटेबल्स इंक्लूड करती हूँ। पिंक या रेड कटलेट बनता है बीट रूट से, मटर डाल देती हूँ, लौकी भी डालती हूँ, गाजर डलता है, पर आज मैं प्लेन आलू के ही बना रही हूँ। ज्वार के आटे से अच्छी बाइंडिंग भी हो जाती है और ये हेल्दी भी है। तो बस अब कटलेट्स को शेप देना है। जब भी मैं कटलेट्स बनाती हूँ मेरा बेटा बोलता है कि अलग अलग शेप्स में बना कर दो, तो मैं उसे स्टार, ट्रायंगल, हार्ट, कई बार ट्रेपेजियम, ऐसे सारे शेप्स बना कर देती हूँ कटलेट्स में। तो अभी भी मैं डिफरेंट डिफरेंट शेप्स बना रही हूँ। अब इतनी प्रैक्टिस हो गई है कि ये शेप्स भी मैं फटाफट बना लेती हूँ। बचे हुए ज्वार के आटे का मैं नमक डालकर पानी के साथ एक घोल बना रही हूँ। तो इससे पहले कटलेट को कोट करूँगी और इसके बाद मेरे पास साइड में रखा हुआ है कॉर्नफ्लेक्स का चूरा। कॉर्नफ्लेक्स यूज़ किया जा सकता है या फिर ब्रेड क्रम्ब, पर कॉर्नफ्लेक्स आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और बेटर एक ऑप्शन है ब्रेड क्रम्ब के मुकाबले। अब सारे कटलेट्स को मैं पहले ज्वार के इस बैटर में कोट करूंगी और उसके बाद कॉर्नफ्लावर में, कॉर्नफ्लावर नहीं कॉर्नफ्लेक्स में। ये वही कॉर्नफ्लेक्स है जिन्हें दूध में मिलाकर खाया जाता है, बस इनकी मैंने एक पाउडर बनाई है दरदरी सी मिक्सर में घुमाकर। तो ये सबसे पहला ट्रायंगल वाला कटलेट हमारा बन गया है। बस इसी तरह से बाकी के कटलेट्स को भी मैं कोट कर रही हूँ। वैसे बच्चे तो बच्चे, बड़े भी ये कटलेट्स पसंद करेंगे, ये इतने टेस्टी बन जाते हैं। बस हाँ, बड़ों के हिसाब से इनमें जो मिर्च मसाले हैं वो ज़्यादा डाले जा सकते हैं। तो सारे कटलेट्स रेडी हो गए हैं, इन्हें मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ। कई बार इन्हें मैं अवन पर भी बेक करती हूँ 200 डिग्री सेल्सियस पर 10 से 15 मिनट के लिए, पर अब मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ तेल में। मीडियम या फिर मीडियम टू हाई फ्लेम पर इन्हें शैलो फ्राई किया जा सकता है जब तक कि एकदम गोल्डन ब्राउन सा कलर ना आ जाए। वैसे ऑलरेडी कलर काफ़ी अच्छा है, गोल्डन सा है। तो कुछ इस तरह से ये दोनों साइड से हमें शैलो फ्राई करने हैं। दिखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहे हैं और टेस्टी भी है। पलटने के बाद मैंने थोड़ा सा तेल और डाला है।
बस ये कटलेट्स रेडी हैं, इन्हें मैं ठंडा होने दूंगी और उसके बाद टिफ़िन में पैक करूंगी। एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब हो जाए इसके लिए मैंने नीचे टिश्यू पेपर रखा है। हमारे घर में फैमिली मेम्बर्स दिन का काफ़ी टाइम लिविंग रूम में बिताते हैं, जिस वजह से सोफे की हालत कुछ यहाँ वहाँ होती ही रहती है। फिर वो दिन हो, दोपहर हो या शाम हो, और मैं बार बार सोफे और कुशन्स को ठीक करती रहती हूँ। एंड ऑफ कोर्स साथ साथ में राहिन्य की चीज़ों को भी समेटना पड़ता है। हमारे नाश्ते के लिए मैं बना रही हूँ veg ऑमलेट। तो यहाँ पर मैंने ली है बारीक वाली सूजी या बारीक रवा, साथ में जाएगा बेसन। इन दोनों को मैं मिक्स कर रही हूँ। साथ में जाएगा इसके पानी। तो मैं एक पहले गाढ़ा बैटर बनाऊंगी, बहुत ज़्यादा पानी डालकर नहीं, क्योंकि बहुत सारी वेजिटेबल्स इसमें जाने वाली है और वेजिटेबल्स का भी अपना पानी छूटता है। तो पहले ही अगर बैटर में ज़्यादा पानी हो गया तो सब्जियों की पानी की वजह से बैटर ज़्यादा लूज़ हो सकता है। तो कुछ इस तरह से गाढ़ा बैटर बनाना है और इसे 10 मिनट रख देना है। तब तक मैं बेटे का टिफ़िन पैक कर रही हूँ। राहिन्य को टोमेटो केचप नहीं पसंद है, जो एक तरह से अच्छी ही बात है। तो ये राहिन्य का टिफ़िन तो रेडी हो गया। ये बैटर भी 10 मिनट रेस्ट कर चुका है, तो सूजी जितनी है उतनी फूल चुकी है। अब इसमें जाएंगी सब्जियां। तो ढेर सारी पत्ता गोभी बारीक कटी हुई, साथ में गाजर। ये सारी सब्जियां मैंने चॉपर में चॉप कर ली हैं। थोड़ा सा प्याज, स्वीट कॉर्न, ये बॉईल किया हुआ स्वीट कॉर्न है, टमाटर। जितनी ज़्यादा सब्जियां और ये सारी चीज़ें होंगी उतना ज़्यादा अच्छा ये वेज ऑमलेट बनेगा। सिर्फ सूजी सूजी और बेसन का अच्छा नहीं लगता है। तो ढेर सारी सब्जियां और ये कुछ मसाले इसमें पड़ेंगे। बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। अब ये जो बैटर बनेगा इसके छोटे-छोटे अलग से ऑमलेट्स बनाए जा सकते हैं, लेकिन मैं एक बड़ा सा बना रही हूँ और उसे ही कट करके पिज़्ज़ा की तरह कट करके मैं सर्व करूँगी। और टेस्ट के हिसाब से नमक डालना ना भूलें। अब देखिए बैटर कुछ इतना गाढ़ा होना चाहिए। एकदम लास्ट में एक से दो चुटकी सोडा इसमें मैं डाल रही हूँ, ज़्यादा सोडा डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसका एक बड़ा सा ऑमलेट बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एक नॉनस्टिक पैन। तो नॉनस्टिक पैन में जाएगा थोड़ा सा तेल, आप चाहें तो इसके लिए घी भी यूज़ कर सकते हैं। बैटर को पूरी तरह फैलाना है और उसके बाद धीमी आंच पर इसे हमें पकाना है। बेसन सूजी ये पूरी तरह से पकने भी चाहिए और साथ में जो ये ऊपर ऊपर बैटर गीला दिख रहा है ये पूरी तरह से सॉलिड हो जाना चाहिए, ड्राई हो जाना चाहिए। तो ढककर इसे धीमी आंच पर पकाना है। अभी मैं बीच में चेक कर रही हूँ, अभी भी ये बीच में गीला है तो पूरी तरह पका नहीं है, ढककर और पकाएंगे।
अब बीच में ये बिल्कुल गीला नहीं है तो इसे पलटने का टाइम आ गया है। पलटने के लिए मैं ढक्कन ही यूज़ कर रही हूँ, पर ढक्कन की किनारे होती है, वहाँ पर ये ऑमलेट अटक सकता है। तो हल्का सा ये अटक गया, फिर भी ये पलट दिया मैंने। आप एक थाली का भी यूज़ कर सकते हैं। अब पलटने के बाद थोड़ा सा और तेल या घी डालें और बिना ढके, अब बिना ढके ताकि ये जो है हमारा ऑमलेट ये सौगी ना हो जाए, इसे हम पकाएंगे। मैं हमेशा किचन में काम करते करते ही सफाई करती रहती हूँ ताकि किचन हमेशा साफ और चमचमाता रहे। अब ये veg ऑमलेट दोनों साइड से पक गया है। इसे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ और कट करेंगे। कट करने के बाद इमीडिएटली सर्व ना करें, ये ज़रा सा सॉफ्ट होगा। थोड़ा सा रुके, पाँच मिनट रुक के इसे सर्व करें, फिर ये इतना फर्म होगा कि आप आराम से पिज़्ज़ा के स्लाइस की तरह इसे उठाकर खा सकते हैं। तो आखिर में मैंने धनिया भी छिड़क दिया। ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं चाय के साथ या फिर आप इसे चटनी के साथ भी परोस सकते हैं। तो बढ़िया हेल्दी नाश्ता जो एक ही बार में पूरे परिवार के लिए बन जाए।